Welcome friends to my YouTube channel PO Guide Tips and Tricks. मैं संजय विश्वास आप सभी का स्वागत करता हूँ इस चैनल पे। आज हम इस वीडियो में एक नया इंटरेस्टिंग टी कोड के बारे में जानेंगे, वो है ZARTDATA जो sap में अवेलेबल है। तो sap में हम ZARTDATA T-Code को यूज़ करके मल्टीपर्पज़ रिपोर्ट यहाँ पे हम जनरेट कर सकते हैं। बहुत सारी रिपोर्ट्स एंड दर्पण डिवाइस में जो सीओडी आर्टिकल डिलीवर्ड होता है उसका जो अमाउंट है वो रिफ्लेक्ट नहीं होता डीटीआर में, उसका भी सॉल्यूशन इस टी कोड से हम कर सकते हैं। तो वीडियो को एंड तक देखिए। इस वीडियो में हम डिटेल में देखेंगे, लगभग 11 मिनट का वीडियो है तो आपको पूरा पूरा देखना है। तो आप अगर आप स्किप करेंगे तो यहाँ पे आपको मिस हो जाएंगे, क्योंकि इस मल्टीपर्पज़ रिपोर्ट को यूज़ करके हम बहुत सारी रिपोर्ट्स यहाँ पे हम जनरेट कर सकते हैं। तो वीडियो को एंड तक देखिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए, हेल्पफुल लगे, इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक कीजिए। कोई क्वेरी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए एंड ऑल्सो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे ZARTDATA जो टी कोड है वो यहाँ पे हम टाइप करेंगे, यहाँ पे टी कोड स्पेस पे। तो यहाँ पे फिर यहाँ पे हम एंटर प्रेस करेंगे। यहाँ पे ZART Z A R T D A T A. तो देखिए यहाँ पे मल्टीपर्पज़ रिपोर्ट, तो यहाँ पे बहुत सारी रिपोर्ट्स हम यहाँ पे जनरेट कर सकते हैं। तो ये नया चीज़ यहाँ पे इंट्रोड्यूस हुआ है। एंड इस टी कोड को एक्सेस करने के लिए जो रोल आपको चाहिए वो है एफ ए रिपोर्ट्स। तो एफ ए रिपोर्ट्स का रोल अगर आपके पास है तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए प्रोग्राम सिलेक्शन बहुत है एंड यहाँ पे फिर उसके क्राइटेरियाज है। तो पहले देखिए आर्टिकल है, तो अगर आप आर्टिकल को रिसीव सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे आर्टिकल नंबर डाल के उसका बुकिंग डिटेल्स, उसका COD status, track trace list and all above details आप एक साथ यहाँ पे वीपी आर्टिकल स्टेटस देख सकते हैं। फिर यहाँ पे देखिए एफ एन ए यानी कि फाइनेंशियल अकाउंट, ये हमें बहुत काम आएंगे। वो है किसी भी प्रॉफिट सेंटर का आप cash request, excess cash send, cheque request, manual postings, ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे एक ही साथ एक ही टी कोड से आप देख सकते हैं। अब किसी भी पीरियड का देख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हम एफ एन ए सिलेक्ट करेंगे प्रोग्राम सिलेक्शन में एंड फिर यहाँ पे आपको ऑफ, जिस ऑफिस का आप देखना चाहते हैं उस ऑफिस का प्रॉफिट सेंटर यहाँ पे डालना पड़ेगा। तो आप ब्रांच ऑफिस का भी डाल सकते हैं, सब ऑफिस का भी डाल सकते हैं, एच ओ का भी डाल सकते हैं, जैसे आपका रोल, रोल है तो वो आप कर सकते हैं। फिर यहाँ पे देखिए जो पोस्टिंग डेट है वो पोस्टिंग डेट डाले, डालेंगे, को, कोई भी डेट आप डाल सकते हैं। चलिए हम यहाँ पे हमारा करंट मंथ, मंथ का ही डाल, डाल देते हैं। एंड फिर यहाँ पे देखिए कैश रिक्वेस्ट, यानी कि हम कैश रिक्वेस्ट सिलेक्ट करेंगे तो देखिए हम ब्रांच ऑफिस का देख रहे हैं। तो ब्रांच ऑफिस से जितने भी कैश रिक्वेस्ट रेज हुआ है वो यहाँ पे सारी यहाँ पे डिटेल में आ जाएंगे। उसका डॉक्यूमेंट नंबर, डेट, कब, टाइम, सारी details, profit centre, cash office का, अकाउंट ऑफिस का, कौन सा यूज़र से हुआ है, डेट, सारी डिटेल्स यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। एंड जो रिक्वेस्ट आईडीज़ है वो भी यहाँ पे आपको रिक्वेस्ट आईडी कॉलम में मिल जाएंगे। फिर चलिए हम यहाँ पे बैक कर जाते हैं। फिर हम नेक्स्ट देखते हैं। देखिए एक्सेस कैश सेंड वो भी हम देख सकते हैं किसी भी ऑफिस का। देखिए हम यहाँ पे एसओ का डाल देते हैं profit centre, profit centre, posting date and excess cash send select करके हम एग्जीक्यूट करेंगे। तो देखिए यहाँ पे जो पीरियड हमने सिलेक्ट किया है उस पीरियड के अंदर जितने भी ऐसे एक्सेस कैश सेंड हुआ है उसका रिक्वेस्ट यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। उसका टाइम भी यहाँ पे आपको कब एग्जीक्यूट हुआ sap में, उसका जो सेंड डॉक्यूमेंट नंबर है, पोस्टिंग डॉक्यूमेंट नंबर है, सारी यहाँ पे आपको एक साथ ही एक ही स्क्रीन पे मिल जाएंगे। तो देखिए यहाँ पे रिक्वेस्ट आईडी भी रहेंगे। फिर चलिए हम देखते हैं अगर कोई चेक रिक्वेस्ट है तो चेक रिक्वेस्ट भी आप देख सकते हैं। यहाँ पे profit centre date cheque request select करके एग्जीक्यूट करेंगे। फिर मैनुअल पोस्टिंग, मैनुअल पोस्टिंग भी आप किसी भी पीरियड का देख सकते हैं। तो देखिए इस ऑफिस में जितने भी मैनुअल पोस्टिंग हुआ है यानी कि जो बिल्स पेमेंट हुआ है वो सारी यहाँ पे आपको दिखेंगे। एंड जो P L I R P L I का पोस्टिंग्स पे है वो भी यहाँ पे दिखेंगे। And P L I R P L I का पोस्टिंग्स मैनुअल पोस्टिंग अब बंद होने वाला है। ट्वेंटी फर्स्ट मई में वो रोल आउट होंगे, P L I G L integration होंगे, तो ये भी इसके बाद नहीं रहेंगे। जो टी कोड यूज़ हुआ है सारी डिटेल यहाँ पे रहेंगे। तो चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं। तो यहाँ पे मैनुअल पोस्टिंग की आपको मिल गया है। एंड फिर चलिए हम एम एम यू देखते हैं। एम एम यू यानी कि मेल मॉनिटरिंग यूनिट का भी आप रिपोर्ट यहाँ पे देख सकते हैं। तो एम एम यू आप सिलेक्ट करके यहाँ पे आपको ऑफिस का फैसिलिटी आईडी डालना है एंड आर्टिकल रिसीव डेट डाल के उसका डिलीवरी ऑफिस में कोई पेंडिंग है या अनडिलीवर्ड स्टेटस, पार्सल का स्टेटस सारी आप देख सकते हैं। तो आप किसी भी बीओ का भी देख सकते हैं, एसओ का भी देख सकते हैं। उस ऑफिस का प्रॉफिट सेंटर डालना है, आपको आर्टिकल रिसीव डेट डालना है, पीरियड आप किसी भी डाल सकते हैं। अगर अनडिलीवर्ड आर्टिकल्स देखना है तो अनडिलीवर्ड स्टेट्स सिलेक्ट करके एग्जीक्यूट करेंगे तो देखिए हम सब ऑफिस का देख रहे हैं तो सब ऑफिस का ब्रांच ऑफिस भी जो है उसका भी यहाँ पे शो हो रहा है। और यहाँ पे देखिए कैटेगोरिकली यहाँ पे यह कितने नंबर है, तो ये जो नंबर है नंबर के ऊपर आप क्लिक करेंगे तो जो ट्वेल्व यहाँ पे दिखा रहा है वो ट्वेल्व आर्टिकल का डिटेल यहाँ पे आ जाएंगे। तो यहाँ पे उसका आर्टिकल नंबर भी आपको मिल जाएंगे, उसके receive date, last invoice date सारी आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। तो आपको ब्रांच ऑफिस का भी यहाँ पे मिल जाएंगे। तो देखिए यहाँ पे सारी जो पेंडिंग आर्टिकल्स है आप उस नंबर पे ऊपर क्लिक करेंगे तो उसके सारी डिटेल यहाँ पे आ जाएंगे। तो ऐसे करके आप एम एम यू यानी कि मेल मॉनिटरिंग यूनिट भी ऐसे आप इसको यूज़ करके देख सकते हैं। अगर आप पार्सल ओनली सिलेक्ट करेंगे जो पार्सल्स है सो वो पार्सल भी यहाँ पे सिंगल पार्सल जो है वो भी यहाँ पे आ जाएंगे। तो बहुत ही बढ़िया ये टी कोड है, इसको हम यूज़ करके बहुत सारी काम कर सकते हैं एंड बहुत सारी मल्टीपर्पज़ रिपोर्ट यहाँ पे हम निकाल सकते हैं। नेक्स्ट चलिए हम देखते हैं जो ऑफिसर्स है, ऑफिसर्स को सिलेक्ट करके भी हम बहुत सारी रिपोर्ट्स देख सकते हैं। तो यहाँ पे हम ऑफिसर्स सिलेक्ट करेंगे प्रोग्राम सिलेक्शन में, तो यहाँ पे देखिए फैसिलिटी आईडी डालना है आपका। अगर बीओ का देखना है तो बीओ का या सब ऑफिस या हेड ऑफिस, बीपीसी, जिस जिस ऑफिस का देखना है उस ऑफिस का फैसिलिटी आईडी डालना है, उसका पिन कोड डालना है। ये बहुत सारी काम आएंगे। यहाँ पे आप बीओ का जो बीओ स्लिप हम जनरेट करते हैं, वो ब्रांच ऑफिस वो बैग रिसीव किया दर्पण में या नहीं, वो सारी डिटेल्स हम यहाँ पे चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे B O C S I to Darpan bag details option को सिलेक्ट करके हम एग्जीक्यूट करेंगे। तो इस पीरियड के अंदर देखिए अकाउंट ऑफिस से जितने भी बैग यहाँ पे हुआ है उस ब्रांच ऑफिस के लिए वो सारी यहाँ पे आ जाएंगे, उसका डेट टाइम सारी आ जाएंगे। एंड देखिए बैग नंबर भी रहेंगे, बैग स्टेटस रहेंगे, टाइम रहेंगे एंड उसका स्टेटस भी रहेंगे बैग को। इस यहाँ पे देखिए बीओ स्लिप नंबर भी आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। एंड यहाँ पे जो bag status BO bag status option है, यहाँ पे आपको स्टेटस मिलेंगे, यानी कि देखिए यहाँ पे लास्ट जो हम इस डेट पे किया है वो भी यहाँ पे सिंक हो गया है, ये ओपन हुआ है। अगर वो दर्पण में ओपन किया उस बैग को, यहाँ पे ओपन कंप्लीटेड शो होंगे। And ready to open means वो वर्चुअल बैग अवेलेबल है उस दर्पण डिवाइस में, बट अभी भी उसको वो बीओ में ओपन नहीं हुआ है, तो ये रेडी टू ओपन ऑप्शन रहेंगे। एंड जिस डेट पे बीओ स्लिप जनरेट नहीं होंगे, जो हॉलीडेज़ है उसमें नो बीओ स्लिप ऐसे आपको दिखने को मिलेंगे। तो ये बहुत ही काम आएंगे ये जो टी कोड है। इस रिपोर्ट को हम यूज़ करके मल्टीपर्पज़ रिपोर्ट देखिए SAP to BO bag files report, इसको यूज़ करके कौन सा बीओ बैग ओपन कर रहा है या नहीं कर रहा है, कब ओपन कर रहा है, उसका डेट टाइम भी आपको मिल जाएंगे, जो कि बहुत ही बढ़िया है, मॉनिटरिंग के लिए भी बहुत बढ़िया है। एंड हमें सारी डिटेल हम sap में अब इजीली देख सकते हैं। जो चैनल्स में काम होते हैं, जो पोस्टल बैक ऑफिस में होते हैं, जो ऑफलाइन है या जो दर्पण डिवाइस है जिसमें जिससे डेटा सिंक होता है sap में, वो देखिए यहाँ पे रियल टाइम में अपलोड हो रहा है। जब भी सिंक हो रहा है sap के साथ वो दर्पण डिवाइस या postal back office high sync के थ्रू से, तो वो साथ ही साथ रियल टाइम में sap में अपडेट हो रहा है ये रिपोर्ट। तो नेक्स्ट चलिए हम और एक देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए पॉस रिकॉन डिटेल्स, तो यहाँ पे पॉस रिकॉन डिटेल्स में POS D P M S day begin end with recon status, यानी कि आपका पॉइंट जो पोस्टल बैक ऑफिस है, आप, आपका ऑफिस का जिस ऑफिस का आप देख रहे हैं उस ऑफिस में कब कौन सा टाइम पे डे बिगिन हुआ है, कौन सा टाइम पे डे एंड हुआ है, उसका डेट एंड जो आर्टिकल बुकड हुआ है एंड जो आर्टिकल सिंक्ड हुआ है वो और डेटा आपको यहाँ पे मिलेंगे। सिंक स्टेटस आपको मिल जाएंगे, वो कंप्लीटेड शो होंगे। अगर नहीं है तो रिकॉन not found जो हॉलीडेज है उसमें दिखाएंगे, सिंक डेट दिखाएंगे एंड रिकॉन आईडी जो, जो फाइल बैक ऑफिस से हाई सिंक के थ्रू से ट्रांसमिट होता है वो रिक्वेस्ट आईडी भी आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, जो कि बहुत ही बढ़िया एक रिपोर्ट है। एंड यहाँ पे फिर देखिए R R V D Z posting status, यानी कि इसमें पॉइंट ऑफ सेल में जितने भी ट्रांजेक्शन हुआ है, जो सिंगल ट्रांजेक्शन आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। तो देखिए R V पोस्टिंग रिपोर्ट में जो जिस पीरियड या जिस डेट आपको सिलेक्ट करेंगे उस ऑफिस में पॉइंट ऑफ सेल में जितने भी ट्रांजैक्शन हुए वो अलग अलग से कितना अमाउंट हुआ है सिंगल ट्रांजैक्शन आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। जितने भी ट्रांजैक्शन हुए है उसके document number, DZ document number, posting document number सारी आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, जो कि बहुत ही बढ़िया है। अगर आपके ये जब आपका पॉइंट ऑफ सेल काम नहीं करेंगे, डेटा नहीं मिलेगा, क्रैश हो जाएंगे, तो भी ये आप sap में इस रिपोर्ट को देख सकते हैं, जो है बहुत ही बढ़िया यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया गया है। नेक्स्ट देखिए बिलर्स, बिलर्स के थ्रू से आप सीओडी या जो कस्टमर से बीएनपीएल का बीपीसी ऑफिस का वो आप देख सकते हैं। लास्ट देखिए दर्पण, दर्पण से आप यहाँ पे सीओडी आर्टिकल आईडी है, यहाँ से अगर दर्पण में सीओडी आर्टिकल डिलीवर्ड हुआ है लेकिन उसका जो अमाउंट है वो sap के डीटीआर में वो रिफ्लेक्ट नहीं हुआ है या कि यानी दर्पण के वॉलेट में भी ऐड नहीं हुआ है, तो ऐसे केसेस में जो केसेस है तो इसमें दर्पण सेलेक्ट करना है। इस टी कोड का ZARTDATA पे जाके दर्पण सेलेक्ट करना है। जो सीओडी आर्टिकल आईडी है जो डिलीवर्ड हुआ है जिसका अमाउंट रिफ्लेक्ट नहीं हुआ है वो सीओडी आर्टिकल यहाँ पे आर्टिकल नंबर डालना पड़ेगा। ऐसे कोई केसेस हमारे पास नहीं है तो हम यहाँ पे डैमी करके एक आर्टिकल नंबर देख के देखते हैं नेक्स्ट स्क्रीन में कैसे उसको पोस्टिंग करते हैं वो हम देखते हैं। तो यहाँ पे C O D article I D यहाँ पे आपको देना है, फिर यहाँ पे एग्जीक्यूट करना है। तो नेक्स्ट स्क्रीन पे यहाँ पे देखिए वो सीओडी आर्टिकल का स्टेटस यहाँ पे आ जाएंगे डिटेल्स। तो यहाँ पे देखिए इसका स्टेटस नॉन सीओडी दिखा रहा है। जो सीओडी आर्टिकल्स होंगे उसका सीओडी दिखाएंगे एंड जो पोस्टिंग अलाउड ऑप्शन है यहाँ पे देखिए नो है क्योंकि ये नॉन सीओडी है। अगर यहाँ पे येस होंगे सीओडी के लिए, अगर आपके जो डेटा है पोस्टिंग अमाउंट रिफ्लेक्ट नहीं हुआ है तो यहाँ पे येस पे आप क्लिक करेंगे तो वो यहाँ पे पोस्टिंग हो जाएंगे एंड यहाँ पे जो डॉक्यूमेंट नंबर है वो भी यहाँ पे जनरेट हो जाएंगे। तो आप इजीली जब भी कोई सीओडी का आर्टिकल का सीओडी आर्टिकल का अमाउंट रिफ्लेक्ट नहीं हुआ डीटीआर पे तो यहाँ पे जाके आप पोस्टिंग कर सकते हैं, लेकिन अगर हुआ है तो इसको आपको नहीं करना है, तो ये भी ध्यान रखना है। तो ऐसे टी कोड हमें चाहिए थे इतने मल्टीपर्पज़ रिपोर्ट देखने के लिए, वो हमें मिल गया है। Thank you friends for watching. अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, हेल्पफुल लगे, इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक कीजिए। कोई क्वेरी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए एंड ऑल्सो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले कोई वीडियो में।